ढूरो ची, मैं एक्स प्लस वन प्लस एक्स प्लस उन है इस इकुवाल टू 34 उपान 15, ते रिखेग्स नॉर एक्स नॉट एक्वाल टू 0 एंद मैनस 1 चलिया क्यों सोल किजिए जो रहा है लेकिए कैसे स्वाल करेंगे से यहां हो जाएगा एकस प्लस बॉस प्लस वन पूल स्क्वेड अपॉन एकसे न्टू एकस प्लस वन इस इकवर टू थर्टी फॉर अपॉन फिप्टेन ओक लियो जाएगा x-square और यहां से x-square plus 2x plus 1 यह हो जाएगा 2x-square plus 2x plus 1 upon x-square plus x is equal to 34 upon 15 cross multiply कर देते हैं तो यह हो जाएगा 15 to is the 30, 30x-square plus 30x plus 15 is equal to 34x-square plus 34x इसको transfer कर लेते हैं 34 minus 30 तो that is 4x-square 34 minus 34x-15 is equal to 0 कर लेंगे multiply करने पर क्या आना चाहिए 15 into 4 यानि 60 आना चाहिए इसको फैक्टराइज करके देख सकते हैं यह हो जाएगा टू इन्टू टू पॉर के फैक्टर 15 के फैक्टर होगा थ्री इन्टू फाइग पैसे दो दो टर्म समय बनाने जिससे क्या हो जाए एड़ सब्टेक् तो क्तीप्लाइब करने पर कितना आ जया माइनिस 60 सब्सक्र H करेंगे तो कितना आ जाएगा माइनस सिक्स्टी आ जाएगा तो कितना हो जाएगा तो कितना हो जाएगा माइनस टैन और अपान क्या कोशिएंट ऑफ एक्स स्क्यार अपान फॉर दूसरा के अथा माइनस सिक्स्ट ओघ्रियो फोड्र्स अपान कोशिएंट ओफ एक्स कर कितना फॉर यहाज आएगा एकश इग्रेज विश्टी माइनस फॉर्इड जीज़ि यहीं कोफ टूर्ड तो यह हमारे अंसर हो जाएंगे मायनस फाइब स्वाइट थी वाइट पाइ देखे क्हस्सौल करें घि इसको मुझ सकता हैं एक स्फ्लस ओपॉन एकस- synth? चू कि यहां पर यह मायनेस हो यह वन माइनस एक अगर मैं जस मायनेस को इस को सो मल्टिप्याई कर दूर तो यह ऐसा हो ढकालbooks तो इसका क्या आ जाएगा एक्स इंटू एक्स माइनटेक्स प्लस 13 इंटू अध्री एक्स गाल्टेसं से आ जाएगा आ-एक्स-1 – 2x – x – 3x तस दू ओके इस इक्वड तो 17 अपॉन और एकस्क्वार एकस्क्वार कितना हो गे यह 2x square – 3x plus 3x कैंसील हो गया plus 2 upon x square minus 2x is equal to 17 upon 4 cross multiply कर देंगे तो photos 8 x square स्कयर मैनस थेट होगय है यह 9 एक्स स्कयर माइनस स्थीट हुआ कि अब इस तरह स्प्रिट करना है कि हमें क्या मिलें 9 इंटु-7 इंट सेवंटी ट्व मिलें मुल्टिप्लाइ करने पर एड और सब्देट करने पर माइनस 34 मिलना चाहिए देखते हैं इस 9 के फेक्टर किया हो जाएगा 3 इंटी 3 एक के फेक्टर क्या हो जाएंगे 2 इंटी 2 इंटी 2 तो तो 339 जा कि एटी इंटी जा 36 36 और 2 36-2 करेंगे तो कितना मिल जाएगा 34 अब दो कि यहां में यह समझ में आगे इसके फैक्टर क्या क्या मिल रहे है तो 36 क्योंकि मुझे निगेटिव चाहिए तो तो-36 यह क्या लेले हैं में प्लस 2 तो-36 करेंगे तो कितना मिल जाएगा माइनस-34 मिल जाएगा उनका जब मल्टिप्लाई करेंगे माइनस-78 मिलेगा मैनस-72 एट इंटू नाइन यह माइनस साइन के साथ में तो तो इसका मतलब फैक्टर क्या क्या होगा इसके माइनस थर्टी सिक्स और टू अब मुझे इसके सॉलूशन निकालना है तो क्या करेंगे एक्स इक्वल टू 36 divided by coefficient of x square कितना यहां पर 9 तो 36 अपॉन 9 दूसरा रूट क्या हो जाएगा इसका साइन चेंज करेंगे तो तो प्लस टू तो माइनस टू और डिवाड़ेड बाइन यहां से मिल गए एक्स इपॉल टू कितना थर्टी सिक्स अपॉन 9 यह इसके आंसर हो जाएंगे चली देखें कैसे सॉल परेंगे कि यह एक्स माइनस टू टू एक्स प्लस ट्री यहां जाएगा टू एक्स टू टू एक्स प्लस ट्री यससे मल्टिप्लाइब जो जाएगा यह हो जाएगा 2x2 4x2 plus 6x plus x-3 plus 3x plus 9 is equal to 0 that is 4x2 6 plus 3 9 plus 1 10x 9 minus 3 6 is equal to 0 उसे divide कर सकते इसको तो यह जाएगा 2x square plus 5x plus 3 is equal to 0 कि multiply करने पर 6 add or subtract करने पर 5 आना चाहिए तो 2 or 3 मिल जाएगे हमें 3 plus 252 into 36 तो यहां में तो factor पता पढ़ गया कि 2 or 3 आ रहा है तो x is equal to कितना इसके factor 2 माईनस केशिए एक्से करएंगे 2-3 isaha अगया यहां पर आगया एक्से defender और यहां ध्यान यह देना है कि माहा देखिए एक्सेट टू-3 का की फंक्शन तो define ही नहीं तो यह स्लूशन नहीं होगा यह स्लूशन एक्स उकल टू-3य ले सकते हैं क्योंकि यहां पार पांस्टेंट टम क्या है a2-b2 तो हमें इसको फेक्टराइज करना होगा इस तरह से फेक्टराइज करना होगा कि इसको एड़ा सब्टेट करने पर हमें कितना मिले माइनस टूए मिले तो a2-b2 इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं a-b into a plus b इसके यह फेक्टर मिलगा हमें अब इन दो फेक्टर को मुझे ऐसे एड़ करना है कि मुझे माइनस टूए मिलना चाहिए तो देखे जरा अगर मैं a-b और a plus b अगर इनको मैं सीदे-सीदे एड़ कर दूं तो ए और टूए हो जाएगा बी से भी कैंसल हो जाए लेकिन मुझे तो माइनस टूए चाहिए इस फ्रположरे सानाओ रहा जाए तो अगर मैं से माइनस इस बी कर दूए थ най- danach हिए और मीश्त इस मेलेंगा और यह से पिलस भी और चैंसल हो जाएग तो मेरे यह पॉसिवल फैक्टर हो रहा है आपर माइनस माइनस ओव भी मानस ओफ जा जा खूसर्द कर देंगे तो कितना हो जाएगा मैमानषबिक रूट रूट्स की यह बटेक्सषिकोल टू क्वैंट्ट्स दिख Panब्स लिए сам इस पूसर्द कें remaining चलिए इसको solve कीजिए चलिए देखी क्या solve करेंगे अब देखे इसके multiply करने पर फेक्टर क्या के दिया हमें यहां पर दिया हूँ constant a raise to power 4 minus b raise to power 4 multiply करने पर हमें क्या मिलना चाहिए 4 into a raise to power 4 into b raise to power 4 करने पर क्या मिलना चाहिए माइनस फोरे स्क्वेर ठीक है तो पहले तो हम इसको जड़ा फेक्टराइज करने यह रेस्टिव पाव फॉर माइनस बी रेस्टिव पाव फॉर तो इसको हम लिख सकते हैं a square plus b square into a square minus b square ओके अब क्योंकि एड़ सब्टेट करने में माइनस 4 a square चाहिए अब इसको अगर मैं ऐसा लिख लूँ a square plus b square तो यह हो गया a square minus b square अगर अभी मैं इसको आड़ करता हूं तो a square a square 2 a square मिल जाएगा अब यह ध्यार रखना है कि तो मुझे निगटिम चाहिए और 4 और चाहिए क्योंकि इनके product में क्या आ रहा 4 भी आना चाहिए तो मैं 2 इसके साथ ले लेता हूं और 2 इसके साथ ल minus 4 a square तो इन दोनों को मुझे negative लेना होगा तो देखिए यहां से minus 2 a square minus 2 a square minus 4 a square आ जाएगा और यह कितना आएगा minus 2 b square यहां plus 2 b square वह cancel हो जाएगा तो मुझे पता पढ़ गया कि यहां इस टर्म को कैसे split कर सकते है minus 2 into a square plus b square में और दूसरा होगा minus 2 into a square minus b square जै इसके possible factor हो जाएगे अब यह factor हो गया तो इसकी roots हम easily बता सकते हैं क्या करेंगे x is equal to sign change करते हैं जा जाएगा 2 into a square plus b square और divided by coefficient of x square यहां पर कितना है 4 ठीक है दूसरा क्या आ जाएगा x is equal to sign change करेंगे तो 2 into a square minus b square और कोफियंट कितना है 4 तो यह कैंसिल हो गया तो यह आ जाएगा a square plus b square divided by 2 या फिर x is equal to क्या मिल जाएगा a square minus b square divided by 2 यह हमारे answer हो जाएगे है a square plus b square upon 2 तोर a square minus b square upon 2 यह हम सब्सक्राइगे तीक व्याहिएगे रिवादी विपरेगे नाएगे शुक्टाइगे तो यह हमारे जाएगे दिस्चा पर आप टो कितना है कि लाइन एक सिस्क्राइब माइनस नाइन एप्रस बीटेटेव कर प्रस पाइव एपी प्रस टू भी स्कर इस इक्वाल टू-0 कि जिए शॉल दूसे इस चलिए देखिए कि छलिए देखिए पहले जो हम क्या करें यह constant हमें इसको factorize कर लेते हैं कि इतना है यह 2a2 plus 5ab plus 2b2 multiply करने पर 4a220 कराना चाहिए तो 5ab को क्या लख सकते 4ab plus ab 4ab plus 5ab हो जाएगा उसका multiply करेंगे तो 4a220 मिल जाएगा यह ऐसा हो जाएगा 2a2 plus 4ab plus ab plus 2b2 इन दो टॉम में समने 2a कॉमा ले लिया तो यह बच्छा a plus 2b यहां से b कॉमा न आ जाएगा तो a plus 2b पूरे से क्या कॉमा ले लिया a plus 2b a plus 2b और यह आएगा 2a plus b अब आप इस इक्वेशन को हम क्या लिख सकते है नाइन एक्स स्क्वेर माइनस नाइन टाइम्स ओफ ए प्लस बी इन्टू टू ए प्लस बी इस इक्वल टू जीरो हम मुझे करना क्या है? मिभी ट्रम को स्प्लिट करना ए तो ऐसे स्प्लिट करना है कि मल्टिप्लाई करने और पर क्या न एक्वा ये j इप्लस बी इन्टू एक चाहने पर ना चाहिए थर देखिए यह एक्लोन टू-B और यह क्या है 2a प्लस b क्योंकि मुझे 9 चाहिए multiply करने पर ठीक है तो इसको अगर मैं क्या करूँ अगर ऐसे add करता हूँ 3a प्लस 2a कितना मिल जाएगा यहाँ पर a प्लस 2a 3a मिल जाएगा तो मैंनस 3a और 6a नाइन अब यहां से देखें कितना हो जाएगा माइनस 3b माइनस 9b अजिसका मतला हमारे मिलड़ को स्प्लिट किया तो क्या मिल गए हमें इसके फैक्टर स्प्लिटिंग के बाद माइनस 3a प्लस 2b माइनस 3 इंटू 2a प्लस बस अब यहां से आंसर दे सकते हैं तो X is equal to कितना हो जाएगा इसके साइन चेंज करेंगे रूट बताने के लिए 3 इंटू ए प्लस टू बी कोफिशन्ट ऑफ एक्स स्कर से डिवाइड किया वो कितना था नाइन दूसरा कितना हो जाएगा या एक्स इकवल टू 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 ए प्लस बी डिवाइड़ बाइन यह क्या मिल जाएगा आंसर ए प्लस टू बी अपॉन थ्री या फिर एक्स इकवल टू टू ए प्लस बी अपॉन थ्री यह आंसर हो जाएंगे ए प्लस टू बी अपॉन थ्री एंड टू ए प्ल X square plus A upon A plus B plus A plus B upon A into X plus 1 is equal to 0. चले, solve की जैसे. अब देखिए, यहाँ पर क्या करना है मुझे, यह middle term है, इसको split करना है कि multiply करने पर कितना मिले मुझे 1, अब फुड़ा सा भ्यान से देखो, तो अगर यह A upon A plus B, A plus B upon A, अगर इसको multiply करेंगे, तो सीधे 1 मिल जाएगा मुझे, ओके, यह already मुझे factor form में दिये हुए हैं, यानि A upon A plus B, A plus B upon A, तो सीधे answer क्या हो जाएगा, इसका X is equal to minus of A upon A plus B, या फिर X is equal to minus of A plus B upon A, यह answer होंगे, चलिए अगला लेते हैं, चलिए देखिए, क्या करेंगे, पहले तो इसको हम, इस constant हम को क्या करें, factorize कर लें, A square plus A minus 2 is equal to, तो इसको क्या लिख सकते हैं, यह भी एक quadratic equation ही है, तो क्या करें, multiply करने पर minus 2A square आना चाहिए, add और subtract करने पर क्या आना चाहिए, इसको लिख सकते है, A square plus 2A minus A minus 2, जो यह आता, अगर मैं इसको A comma लेता, 2A minus A, A आ रहा था, A comma लिया, तो A plus 2 minus 1, तो यह आगे, A plus 2, हाँ, ठीक तो है, यह आगे, A plus 2, और कितना आगे, A minus 1, तो यह equation क्या हो जाएगे, X square plus 3X minus of A plus 2, और A minus 1, ठीक है, is equal to 0, तो A plus 2, और A minus 1, अगर मैं इसको add करता हूँ, तो देखिए, A से A, 2A हो जाएगा, लेकिन मुझे A नहीं चाहिए, मुझे तो कितना चाहिए, यहाँ पर 3 चाहिए, तो इसको क्या करें, अगर मैं इसको subtract कर दूँ, तो यहाँ पर क्या हैगा, plus 2 और यह minus, minus, plus हो जाएगा, तो कितना मिल जाएगा, 3 मिल जाएगा, A से यह cancel हो जाएगे, तो मिर पाद 2 factor मिल गए, मुझे A plus 2 और minus of A minus 1, तो क्या answer हो जाएगा, X is equal to minus of A plus 2 और दूसरा हो जाएगा, X is equal to A minus 1, यह हमारे answer हो जाएगे, minus of A plus 2 और, A minus 1, X plus 1 upon X is equal to 25, 1 upon 25, जाएगा, जाएगे, कैसे करेंगे इसको, यह X plus 1 upon X is equal to, इसको हम लेक सकते हैं, 25 में तो 25 plus 1 upon 25, ओके, अगर हम compare करें, अगर X is equal to 25 लेंगे, तो देखिए यह X is equal to, यहाँ भी 25 मिल रहा है, अगर मैं X is equal to 1 upon 25 लेता, तो 1 upon X is equal to 25, मिल जाएगा, ठीक है, तो अगर मैं इसको compare करके भी इस question को solve कर सकते हैं, तो यहाँ से X is equal to कितना आ जाएगा, यहाँ तो 25 होगा, यह फिर X is equal to कितना आ जाएगा, 1 upon 25, यह इसके answer होंगे, बाकि आप इसको solve भी कर सकते हैं, तो इसको क्या लेक सकते हैं, 625 plus 1, 626 upon 25, then cross multiply करके भी आप solve कर सकते हैं, चलिए देखिए इसको कैसे solve करेंगे, पहले तो हम इसको multiply कर लें, तो यह हो जाएगा, X square minus 3X minus 4X minus 7X plus 12 is equal to 34 upon 33 square, इसको इदर transfer कर लेते हैं, तो यह हो जाएगा, X square minus 7X plus 12 minus 34 upon 33 square is equal to 0, अब आप देखिए यह 34 upon 33 square है, 33 का सकते हैं, पहले इस फाले term का इस पूरे constant term का हम solve करें, तो 33 का सकते हैं कितना हो जाएगा, यह जाएगा, 1089 यह जाएगा 12 into 1089, ओके, minus 34, यह जाएगा इसका numerator solve करने पर, अच्छे है, अच्छे है, अच्छे है, ओके, 120, 130, 68 आएगा, minus 34, तो कितना आ जाएगा, यह 13034, ओके, 13034 आ रहा है, अपन कितना, 33 square तो यह कितना हो गया, x square minus 7x, यह आ जाएगा, कितना numerator में, 13034 upon 33 square में इसको ऐसा ही लिखना चाहा हूँ अभी, अब देखें, क्या हो जाएगा, अब यहाँ पर यह 7 है, यहाँ पर 33 अगर आ रहा है, डिनॉमेटर में, अगर मैं यहाँ पर कहीं से 33 बना लूँ डिनॉमेटर में, तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, एक्स स्क्यार माइनस 7 इंटू 33, यह 33 से मल्टिप्लाई और डिवाइड कर दिया मैंने, और इसको क्या लिखा मैंने, यह वन थ्री जिरो त्री फोर अपॉन 33 इंटू 33, छीक है, इस इक्वल टू 0, अब मुझे इसको कैसे ऐसे करना है, इसको ऐसे करना है कि मल्टिप्लाई करने पर मुझे यह ताम मिलना चाहिए, अब यह कितना रहा है, नुम्रेटर में, यहाँ पर, एक्स स्केर माइनस सेवन त्री जा, 21, 2, 21 और 2 कितना आ गया है, 23, 23, 231, अपॉन 33, यह एक्स था यहाँ पर, पर कितना है, यह 130, 34, तो मझे इसको स्प्लिट कर लेना चाहिए, देखो 130, 34, इसके फैक्टर करके देख लेते हैं, इसको हमने 2 से डिवाइट किया, तो 2, 6, 12, 2, 5, 10, 2, 1, 2, 2, 7, 14, कैंसे लोगे यह 3 से डिवाइड हो रहा है का देखें जै रहाँ नहीं, 3 से नहीं हो जाएगा, फिर किस से जाएगा यह 5 से भी नहीं हो रहा है, 7 से 7 से डिवाइड हो जाएगा, सेवन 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 से डिवाइड हो रहा है कि इसके फैक्टर के मिलगे टू इंटू ना टू इंटू मैं यहां पर इसे दो टू चूज करना है कि उसको अमें खरब Τोने कहाँ यह इएट और यह रहा है 133 133 प्लस 98 को अगर add करते तो 231 मिल जाएगा ओके यानि मैं इसको split करके क्या लिख सकता हूं इस middle term को यहां पर मैं इसको split करके यह लिख सकता हूं कि एक्स स्क्वेर माइनस 231 को लिख सकते 98 अपॉन 33 प्लस 133 अपॉन 33 ओके एक्स प्लस 13034 अपॉन 33 इंटू 33 है ठीक है तो यह आगए इसको split करा तो 98 अपॉन 33 अपॉन 33 तो यहां से हम सीधे सीधे आंसर दे सकते हैं क्या मिल जाएगा एक्स इक्वल टू 98 अपॉन इसके साइन चेंज कर देंगे 98 अपॉन 33 या फिर एक्स इक्वल टू माइनस 133 अपॉन 33 यह आंसर होंगे इसके माइनस में तो यह प्लस में आएगा यह भी माइनस में लगत यह फिसमें आएगा ठीक है दौनों पॉजिटीव आंसर होंगे अगल आए दौन समझ में होने क्या किया पहले इसको इसको में इसको मृटिप्लाई कर लिए तो एक्स कर से इसको थवर ऑप उंस 7x को इसको बना ले तो मेरे लिए चीज़ा आसान हो जाएगी तो मैंने क्या कि इसको भी 33 से डिवाइट कर दिया तो 33 से मुल्टिप्लाइ कर दिया 33 इंटु 7 मिल गया 231 तो देखिए यहां डिनामेटर में 33 है यहां भी 33 है अब मुझे किवल निमेरेटर को स्प्लिट करना रह इंटु 7 इंटु 7 इंटु 7 इंटु 9 तो अगर आप यहां से देखें तो 7 इंटु 749 इंटु 988 मिल रहा है और 97 133 133 और 98 अगर इसको एड करेंगे हम हमें कितना मिल जाएगा 231 मिल जाएगा क्योंकि यह नेगेटीव है तो यह दोनों को मुझे माइनस में लेना होगा य जब इसका अंसर निकालेंगे इसको रूट निकालेंगे तो इसके साइन चेंज कर देते हैं ठीक है तो कितना आ जाएगा यह 98 33 और यह भी कितना आगा 133 अपन 33 तो यह हमारे आंसर हो जाएंगे